नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको भारत सरकार की एक ऐसी योजना की जानकारी देने वाले हैं जो कि वर्ष 2015 में भारत सरकार ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया था। इस योजना का मुख्य उद्देश्य था कि लोग अपनी बेटियों को बोझ ना समझें, बेटियों की उच्च शिक्षा के लिए, बेटियों की शादी ब्याह में होने वाले खर्च के लिए उन्हें परेशान न होना पड़े, वो बेटियों को उच्च शिक्षा दे सके, उसमें जो भी खर्च आने वाला है उसके लिए उन्हें एक ऐसा अमाउंट मिल जाए जिससे उन्हें कहीं भी परेशान न होना पड़े, किसी से कर्ज न लेना पड़े, अपनी प्रॉपर्टी न बेचनी पड़े। वहीं बेटी की शादी ब्याह में जो खर्च आता है उसके लिए भी उन्हें कहीं भी परेशान होने की आवश्यकता न हो, उनको अपनी कोई भी प्रॉपर्टी बेचनी ना पड़े। इस योजना का नाम है sukanya samriddhi yojana. जी हां दोस्तों, 2015 में भारत सरकार ने इस योजना को प्रारंभ किया था। भारत सरकार की बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है और बेटियों के लिए इसे सरकार ने प्रारंभ किया था। लेकिन बड़े दुख की बात है कि यहाँ पर इस योजना में बहुत कम लोगों ने नामांकन कराया है। जी हां दोस्तों, भारत सरकार ने सोचा था कि अगर हम इस योजना को लॉन्च करेंगे तो देश के जो भी लोग हैं वो महीने के 250 या 500 हजार जो भी जिस हिसाब से जिसकी आमदनी होगी उस हिसाब से इस खाते में लोग पैसा जमा करेंगे और हम उनको जो भी पैसा देंगे मैच्योरिटी पर वो पूरा का पूरा टैक्स फ्री होगा। यानी सरकार ने यहाँ पर कहा था कि आपको जो भी अमाउंट मिलेगा इस योजना से, दोस्तों इसमें हाईएस्ट आपको 70 लाख रुपए का मैच्योरिटी अमाउंट मिल सकता है, जो कि एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। लेकिन उसके लिए आपको ज्यादा मंथली इंस्टॉलमेंट देनी होगी, यानी ज्यादा अमाउंट प्रतिमाह आपको जमा करना होगा। वीडियो में आगे हम आपको बताने वाले हैं कि आप कितना पैसा इस योजना में प्रतिमाह डालेंगे तो आपको कितना अमाउंट मिलेगा। दूसरी चीज है दोस्तों, इसमें जितना भी पैसा आपको मिलेगा वो पूरा का पूरा टैक्स फ्री होगा, एक पैसे का भी आपको टैक्स नहीं देना है। इसके अलावा दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, भारत सरकार ने इसमें टैक्स रिडक्शन में भी छूट दे रखी है। अगर आप इसमें पैसा जमा करते हैं तो आप सेक्शन 80C के अंतर्गत 1.5 लाख रुपए तक की छूट प्राप्त कर सकते हैं, यानी टैक्स में भी आपको राहत दी जा रही है। तो कुल मिलाकर के सरकार तो कई सारी सहूलियतें यहाँ पर आम लोगों को दे रही है, लेकिन लोग यहाँ पर sukanya samriddhi yojana में अपनी बेटी का नामांकन नहीं करा रहे हैं। दोस्तों आप लोगों से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आपके घर में एक बेटी है तो आप लोग sukanya samriddhi yojana का खाता जरूर खुलवाइए। यहाँ पर आपको तीन बेनिफिट मिलते हैं। पहला बेनिफिट ये है कि यहाँ पर आपको 1.5 लाख रुपए तक की छूट मिल जाती है टैक्स रिडक्शन में। अगर आप टैक्स पेयर की सीमा में पहुंचने वाले हैं तो आप अपनी बेटी के नाम अधिकतम 1.5 लाख रुपए की छूट भी प्राप्त कर सकते हैं, यानी यहां से आपको 1.5 लाख रुपए की छूट मिल जाएगी तो आप टैक्स देने से बच जाएंगे। दूसरी चीज है दोस्तों, अगर आप आज के समय में कोई भी एफडी, आरडी या किसी भी सेविंग स्कीम में पैसा बैंक में, पोस्ट ऑफिस में जमा करेंगे तो उस पर आप जब मैच्योरिटी आपको मिलती है तो उस पर आपको 10 से 20% टीडीएस कट जाता है। वो चाहे आप पोस्ट ऑफिस में जमा करें, बैंक में जमा करें, आप एफडी कराएं, आरडी कराएं, जब भी आपको मैच्योरिटी मिलती है, चाहे वो एफडी की हो या आरडी की हो, उसमें आपका टीडीएस कट जाता है 10 से 20%।
लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको एक पैसे का भी कोई भी टैक्स नहीं देना है, जितनी भी आपकी मैच्योरिटी होगी वो पूरा का पूरा आपको मिल जाएगा, एक पैसे का आपको टैक्स नहीं देना है। तीसरी चीज दोस्तों इसमें जो बड़ा बेनिफिट है वो ये है कि आज के समय में आप किसी भी बैंक में चले जाइए, आप कितने भी अमाउंट की एफडी करवा दीजिए, आरडी करवा दीजिए, किसी भी सेविंग स्कीम में पैसा जमा कर दीजिए, चाहे बैंक हो, पोस्ट ऑफिस हो, कहीं भी चले जाइए, आपको सात साढ़े सात परसेंट ब्याज मिलेगा वहां पर। लेकिन दोस्तों sukanya samriddhi yojana की जो ब्याज दर है वो आठ परसेंट है आज की डेट में, और आगे यह ब्याज दर बढ़ेगी। जी हाँ दोस्तों, आपको इसमें हाईएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाता है, यानी सबसे मैक्सिमम ब्याज दर जो है वो sukanya samriddhi yojana की है, वो आपको यहाँ पर दी जा रही है। तो तीन बेनिफिट आपको मिल रहे हैं। अगर आप sukanya samriddhi yojana में अपनी बेटी का खाता खुलवाते हैं तो आपको सबसे ज्यादा ब्याज मिलेगा, जो भी आपको मैच्योरिटी मिलेगी पूरी की पूरी टैक्स फ्री होगी, कोई भी टीडीएस नहीं होगा। और तीसरी चीज ये है कि आपको टैक्स डिडक्शन में भी डेढ़ लाख रुपए की सेक्शन एटी सी के अंतर्गत छूट मिल जाएगी, तो वहां पर आपको इसमें भी राहत मिल जाती है। तो कुल मिलाकर के तीन तीन बेनिफिट आपको मिल रहे हैं। दूसरी चीज दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि भारत सरकार चाहती है कि अगर आप दो सौ पचास रुपए प्रतिमाह भी इस sukanya samriddhi yojana खा-, में खाते में जमा करते हैं तो आपको एक लाख पैंतीस हजार रुपए की मैच्योरिटी मिल जाएगी। दूसरी चीज है, अगर आप पांच सौ रुपए प्रतिमाह इस खाते में जमा कर सकते हैं तो आपको लगभग दो लाख सत्तर हजार रुपए मिल जाएंगे मैच्योरिटी पर। अगर आप एक हजार रुपए प्रतिमाह भी इस खाते में जमा कर देते हैं, और दोस्तों कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, अगर आप चाहेंगे तो एक हजार रुपए प्रतिमाह अपनी बेटी के नाम इस खाते में जमा कर सकते हैं। और अगर आप एक हजार रुपए इस खाते में जमा कर देते हैं दोस्तों तो आपको जो मैच्योरिटी मिलेगी वो होगी साढ़े पांच लाख रुपए। दोस्तों बड़ा अमाउंट होता है, अगर आपकी बेटी को उच्च शिक्षा आपको देना है तो आप उसको उच्च शिक्षा दे पाएंगे। जब आपको साढ़े पांच लाख रुपए आपको मिल जाएंगे तो आप कहीं भी बेटी को उच्च शिक्षा दे पाएंगे। अगर आप दो हजार रुपए प्रतिमाह इस खाते में जमा कर देते हैं तो दोस्तों आपको मैच्योरिटी मिलेगी ग्यारह लाख रुपए की। वहीं इसी तरह से दोस्तों अगर आप यहाँ पर बारह हजार पांच सौ रुपए प्रतिमाह जमा कर देते हैं तो आपको यहाँ पर सत्तर लाख रुपए के आसपास मैच्योरिटी अमाउंट मिलने वाला है, जो कि पूरा का पूरा टैक्स फ्री होने वाला है। एक पैसे का टैक्स यहाँ पर आपको नहीं देना है। तो दोस्तों कुल मिलाकर के भारत सरकार की बहुत अच्छी स्कीम है, बस जरूरत है यहाँ पर आप लोगों को नामांकन कराने की। बहुत कम प्रतिशत है sukanya samriddhi yojana का भारत में, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है। और दोस्तों यहाँ पर भारत सरकार ने भी छूट दे रखी है कि जिनके घर में बेटियां हैं वो दो बेटी का sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा सकते हैं। तो अगर आपने मन बना लिया है, मैंने जो इस वीडियो में आप लोगों को जानकारी दी है, अगर अभी तक आपको जानकारी नहीं थी sukanya samriddhi yojana की, आज आप इस बात को समझ गए हैं कि भारत सरकार की कोई एक ऐसी भी योजना है sukanya samriddhi yojana, जिसमें आप अपनी बेटी के नाम पर खाता खुलवा करके पैसा जमा कर सकते हैं। आप अपनी बेटी का भविष्य सुरक्षित करना चाहते हैं, आप अपनी बेटी के शादी के टाइम पर इधर उधर भटकने से, परेशान होने से बचना चाहते हैं, आपको लगता है कि हमारी कोई भी प्रॉपर्टी ना बिके जब हम उसकी शादी करें, या फिर हमारी बेटी कहीं उच्च शिक्षा लेना चाहती है, वहां पर हमें पांच लाख, चार लाख, तीन लाख, आठ लाख रुपए की आवश्यकता पड़ेगी, तो आपको पैसा कहां से मिलेगा, कौन देगा उस समय आपको। तो अगर आप चाहते हैं इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, तो दोस्तों आज हम आपको बता रहे हैं कि आप उसका एक खाता खुलवा दीजिए sukanya samriddhi yojana में।
और अगर आप चाहेंगे तो हजार दो हजार रुपए प्रतिमाह आप जमा कर पाएंगे। जो अनर्गल खर्च करते हैं आप, उनमें से कटौती कर लीजिए, एक हजार रुपए प्रतिमाह इस बेटी के नाम पर अपने आप जमा कर दीजिए। आप अधिकतम अपनी दो बेटियों का sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा सकते हैं। इससे ज्यादा अगर आपकी बेटी है तो फिर आप उसमें उन बेटियों का नामांकन नहीं करा सकते हैं। आप मैक्सिमम दो बेटियों का ही sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा सकते हैं। हाँ, यहाँ पर एक शर्त है, एक शर्त में आप तीन बेटियों का भी sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा सकते हैं। वो शर्त यह है कि अगर आपने पहली बेटी का sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा रखा है और उसके बाद अगर आपको दो जुड़वा बेटियां एक साथ हो जाती हैं, उस दशा में आप तीन बेटियों का sukanya samriddhi yojana में खाता खुलवा सकते हैं। लेकिन अगर आपके सिंगल सिंगल तीन बेटियां हैं, उस दशा में आप सिर्फ दो ही बेटियों का sukanya samriddhi yojana में अकाउंट ओपन करा सकते हैं, तीसरी बेटी का sukanya samriddhi yojana में अकाउंट ओपन नहीं करा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि इसमें ऐसा भी नहीं है कि आपको प्रतिमाह यहाँ पर बांड है कि पैसे जमा ही करने हैं, ऐसा भी नहीं, कोई आरडी नहीं है कि आपको प्रतिमाह डालना है, ना ही आपको किसी लोन की इंस्टॉलमेंट है कि आपको प्रतिमाह इतनी तारीख को पैसा डालना ही डालना है, नहीं तो आपके ऊपर चार्जेस लग जाएंगे, ऐसा भी नहीं है। आपके पास इस महीने एक हजार रुपए हैं, आप डाल दीजिए, अगले महीने आपके पास पैसे नहीं है मत डालिए, उसके अगले महीने भी आपके पास पैसे नहीं है मत डालिए। आपको साल में इस खाते में क्या है कि आप मिनिमम अगर दो सौ पचास रुपए भी जमा कर देते हैं तो आपका sukanya samriddhi yojana का जो खाता है वो एक्टिव बना रहेगा, ये निष्क्रिय नहीं होगा। अब मान लीजिए आपके पास किसी महीने में ऐसा कोई अमाउंट आ गया, पांच हजार रुपए आ गए, तो आप इस खाते में पांच हजार भी डाल सकते हैं, पचास हजार आ गया तो पचास हजार भी डाल सकते हैं, और पांच सौ अगर आपके पास आ गया तो पांच सौ भी आप डाल सकते हैं। कुल मिलाकर मिनिमम आप दो सौ पचास रुपए इस खाते में डाल सकते हैं एक फाइनेंशियल ईयर में, और मैक्सिमम आप एक लाख पचास हजार रुपए इस खाते में जमा कर सकते हैं, जो कि आपको मैंने बताया, पहले ही बताया कि सेक्शन एट्टी सी के अंतर्गत डेढ़ लाख रुपए की आपको छूट भी मिल जाएगी। तो आपके पास जिस हिसाब से पैसा हो उस हिसाब से आप डालिए, जरूरी नहीं कि आप हर महीने डालिए। आपके अगले महीने खर्चा अधिक है तो आप छोड़ दीजिए, उसके अगले महीने आप दो तीन हजार डाल दीजिए, नहीं बन रहा है तो आप सिर्फ पांच ही सौ डाल दीजिए, एक हजार ही डाल दीजिए। तो इस तरह से करके आपको ये पैसा पंद्रह वर्षों तक जमा करना होगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आप जिस दिन भी बेटी का sukanya samriddhi yojana में नामांकन कराएंगे उसके बाद वहां से आपको पंद्रह वर्षों तक कंटिन्यू इस खाते में पैसा जमा करना है। आप जितना भी जमा कर पाए, कोई बाउंडेशन नहीं कि आपको प्रति महीने इतना ही जमा करना है। आप जितना भी जमा कर पाएंगे उस पैसे पर आपको ब्याज मिलेगा, उतनी आपको मैच्योरिटी मिलेगी। तो यहां पर पंद्रह वर्षों तक आपको पैसा जमा करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर क्या होगा कि छह वर्ष आपको इंतजार करना होगा। पंद्रह वर्षों तक आपने इस खाते में जो भी पैसा जमा करते रहेंगे आपका पैसा जमा हो जाएगा। पंद्रह वर्ष जब पूरे हो जाएंगे खाता चालू किए हुए, उसके बाद छह वर्षों तक आपको वेट करना होगा। छह वर्षों तक आप इंतजार करेंगे और उसके बाद आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो आपको पूरा का पूरा मिल जाएगा। यानी जब आप खाता खुलवाएंगे उससे लेकर के इक्कीस वर्ष जब तक पूरे नहीं होंगे योजना के, तब तक आपको पैसा नहीं मिलेगा।
उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक विकल्प है, अगर आपको बीच में पैसे की आवश्यकता पड़ जाती है तो भी आप यहाँ पर पैसा निकाल सकते हैं। उसके लिए एक क्राइटेरिया रखा गया है, अगर उस क्राइटेरिया को आप पूरा करते हैं तो आप बीच में ही पैसे को विड्रॉल कर सकते हैं। अब वो क्या क्राइटेरिया रखी गई वो मैं आपको बता देता हूं, लेकिन सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि आपकी बेटी की उम्र एक वर्ष से लेकर के दस वर्ष के बीच में होनी, यानी आपकी बेटी जो है वो दस वर्ष से कम होनी चाहिए, भले ही वो एक महीने की हो, पांच साल की हो, आठ साल की हो, नौ साल की हो, और जो मिनिमम जो मैक्सिमम है वो दस वर्ष है। दस वर्ष से अधिक आपकी बेटी की उम्र नहीं होनी चाहिए। अगर आपकी बेटी की उम्र दस वर्ष से अधिक है तो आप sukanya samriddhi yojana में उस बेटी का खाता नहीं खुलवा पाएंगे। तो छोटी चाहे जितनी हो लेकिन दस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। दस वर्ष से अधिक है तो फिर इसमें खाता नहीं खुलेगा। अब दोस्तों हम आपको बता देते हैं कि किस कंडीशन में आप बीच में ही पैसा विड्रॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर पहली शर्त तो यह है कि अगर आपकी बेटी के साथ कोई अनहोनी हो जाती है उस दशा में आपको पूरा का पूरा पैसा वापस मिल जाएगा, लेकिन भगवान न करे कुछ आपके साथ ऐसा कभी हो। दूसरी शर्त यह है कि अगर आपको बीच में पैसे की आवश्यकता पड़ती है तो किस तरह से आप विड्रॉल कर पाएंगे। तो यहाँ पर एक शर्त रखी गई है कि या तो आपकी बेटी ने हाई स्कूल पास कर लिया हो तो जो भी आपको मैच्योरिटी मिलनी है उसका 50% अमाउंट आप विड्रॉल कर सकते हैं। अगर आपकी बेटी ने हाई स्कूल पास कर लिया है तो आप उसकी उच्च शिक्षा के लिए 50% अमाउंट विड्रॉल कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपको 10 लाख रुपए की मैच्योरिटी मिलनी है तो आप 5 लाख रुपए बीच में ही विड्रॉल कर सकते हैं, लेकिन आपकी बेटी हाई स्कूल पास कर चुकी हो। दूसरी शर्त एक और रखी गई है, अगर आपकी बेटी ने हाई स्कूल पास नहीं किया है फिर भी आपको पैसे की आवश्यकता है। अब मान लीजिए कि आपको यहाँ पर पैसे की आवश्यकता पड़ जाती है, बेटी ने अभी हाई स्कूल पास नहीं किया है, तो उस दशा में या तो फिर आपकी बेटी की उम्र 18 वर्ष पूर्ण हो चुकी हो, यानी इन दो शर्तों में से अगर कोई भी एक शर्त आपकी बेटी पूरी कर रही है, अगर वो 18 वर्ष की हो चुकी है तो आप 50% अमाउंट विड्रॉल कर सकते हैं इस योजना का जो भी आपको मैच्योरिटी मिलनी है, या फिर आपकी बेटी ने हाई स्कूल पास कर लिया हो। तो इन दो में से कोई एक शर्त अगर आपकी बेटी ने पूरी कर ली है तो आप इस योजना में आपको जो भी मैच्योरिटी मिलनी है उसका 50% अमाउंट आप विड्रॉल कर सकते हैं बीच में ही। इसके अलावा जैसे ही इस योजना को चले हुए 21 वर्ष पूरे हो जाएंगे आपको पूरा का पूरा मैच्योरिटी अमाउंट मिल जाएगा, जो कि पूरी तरह से टैक्स फ्री होगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं, अगर आपकी बेटी 10 वर्ष से कम है और आपको ये सभी चीजें समझ में आ गई हैं, आप मन बना चुके हैं कि हाँ मुझे खाता खुलवा लेना है, तो ये खाता कहाँ खुलेगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, sukanya samriddhi yojana का खाता आप देश के किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक यानी देश के जो भी नेशनलाइज्ड बैंक है, चाहे वो SBI हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, बैंक ऑफ इंडिया हो, इंडियन बैंक हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, जितने भी बैंक है, कुल मिलाकर देश में जितने भी सरकारी बैंक हैं, सिर्फ ग्रामीण बैंकों में शायद ये फैसिलिटी नहीं है, बाकी जितने भी देश के नेशनलाइज्ड बैंक हैं आप वहां पर जाएंगे तो sukanya samriddhi yojana का खाता खुल जाएगा। इसके अलावा देश में जितने भी पोस्ट ऑफिस हैं यानी डाकघर की जो भी शाखाएं हैं, आप वहां जाएंगे तो वहां पर भी आपका sukanya samriddhi yojana का खाता खुल जाएगा। इसके अलावा देश के जो प्राइवेट बैंक हैं जैसे HDFC bank है, ICICI है, एक्सिस बैंक है, इनमें भी अगर आप जाएंगे, ये अधिकृत हैं sukanya samriddhi yojana के लिए, इनमें भी आप अपनी बेटी का sukanya samriddhi yojana में अकाउंट ओपन करा सकते हैं।
एक दूसरी भी फैसिलिटी होती है इसमें कि जहां पर आप अपनी बेटी का सुकन्या समृद्धि योजना में खाता खुलवा रहे हैं, अगर वहां पर आपका सेविंग अकाउंट है तो आप उस खाते से सुकन्या समृद्धि योजना के खाते को लिंक करके आप उसका जो अमाउंट है वो ऑटो डेबिट लगा सकते हैं। ये सबसे बेहतर रहेगा कि अगर आप एक हजार रुपए चुनते हैं प्रतिमाह हमें देना ही देना है इस खाते में, तो आप जहां पर आपका सेविंग अकाउंट है उससे आप सुकन्या समृद्धि योजना का खाता लिंक कर दीजिए। ऑटोमेटिकली एक तारीख को आपके सेविंग अकाउंट से पैसा कट करके आपकी बेटी का जो सुकन्या समृद्धि योजना का खाता है उसमें क्रेडिट हो जाएगा। तो इससे आपको टेंशन भी नहीं रहेगी कि मुझे पैसा जमा करना है। दूसरी चीज आपके दिमाग में हमेशा बनी रहेगी कि मुझे पैसे खाते में रखना है ताकि बेटी की जो किस्त कटनी है वो कट जाए। तो आप चाहें तो लिंक भी कर सकते हैं, आप ना चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं। आप अपनी मर्जी से आप सीधे यूपीआई के माध्यम से या जिस भी बैंक आप यूज करते हैं उस बैंक के ऐप के माध्यम से आप उस खाते में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि इसमें कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो दोस्तों अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो यहाँ पर बेटी का जन्म प्रमाण पत्र लगेगा, यानी बर्थ सर्टिफिकेट। जिस भी हॉस्पिटल में बेटी का जन्म हुआ है वहां से आपको बर्थ सर्टिफिकेट मिल जाता है, वो बर्थ सर्टिफिकेट मान्य है, आप वो ही लगा सकते हैं। अगर बेटी का जन्म घर में हुआ है तो राज्य सरकार के द्वारा एक बर्थ सर्टिफिकेट जारी किया जाता है, जिसे आप ऑनलाइन कर देंगे तो सात से आठ दिन में आपको मिल जाता है। वो बर्थ सर्टिफिकेट हो जाएगा आपका, या तो हॉस्पिटल वाला होगा या फिर आपके राज्य सरकार के द्वारा जो जारी किया गया है वो बर्थ सर्टिफिकेट आप लगा सकते हैं। इसके अलावा बेटी की दो पासपोर्ट साइज की फोटो देनी होगी। इसके अलावा जो भी इस खाते को ओपन करवा रहा है, माता पिता या कानूनी रूप से जो भी अभिभावक है, जो भी इस खाते का अभी फिलहाल अकाउंट ओपन करवा रहा है, उसका भी केवाईसी डॉक्यूमेंट जैसे कि पैन कार्ड, आधार कार्ड और दो पासपोर्ट साइज की फोटो देनी होगी। बस दोस्तों इतने डॉक्यूमेंट के आधार पर सेम डे ही आपका सुकन्या समृद्धि योजना में आपकी बेटी का अकाउंट ओपन हो जाएगा और आप अपनी बेटी का भविष्य सुरक्षित कर पाएंगे। उसकी उच्च शिक्षा के लिए आपको कहीं भी भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आपको बेटी की शादी के लिए कहीं इधर उधर कर्ज लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। भारत सरकार के द्वारा एक ऐसा आपको अमाउंट मिल जाएगा जिससे ये सफिशियंट होगा आपके लिए, आप उसे उच्च शिक्षा भी दे पाएंगे, आप उसका शादी ब्याह भी कर पाएंगे। और भारत सरकार भी की भी यही मंशा है कि लोगों को इधर उधर ना भटकना पड़े। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के अंतर्गत ही इस योजना का शुभारंभ किया गया था ताकि लोग यहाँ पर बेटी को अपने ऊपर बोझ ना समझे। इसके अलावा दोस्तों हम आपको एक चीज और बताना चाहते हैं कि ये पैसा आपका पूरा मतलब पूरी तरह से सिक्योर होता है, ये पैसा आपका भारत सरकार के पास जमा होता है। तो ऐसा नहीं है कि बैंक डूब जाएगा तो आपका पैसा मर जाएगा, ये पोस्ट ऑफिस डूब जाएगा तो आपका पैसा मर जाएगा, ऐसा नहीं है। हंड्रेड परसेंट यहाँ पर रिस्क फ्री है, एक परसेंट भी रिस्क नहीं है आपके पैसे में। जो पैसा आप जमा करेंगे हंड्रेड परसेंट आपको वापस मिलेगा, क्योंकि ये पैसा आपका भारत सरकार के पास जमा होता है, भारत सरकार की ये योजना है। दोस्तों आशा करते हैं आपको अच्छी तरह से बात समझ में आ गई होगी। अगर आपके घर में भी एक बेटी है और उसकी उम्र दस वर्ष से कम है तो आप जरूर सुकन्या समृद्धि योजना में अपनी बेटी का खाता जरूर खुलवाएंगे। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।